ओके, तो काफी दिनों बाद यहाँ पे nothing phone 1 को लेकर के एक वीडियो बन रहा है, लेकिन वो भी उतना कुछ खास वीडियो नहीं होने वाला है क्योंकि यहाँ पे जो है काफी सारा रूमर चल रहा है, उसको मैं आपको यहाँ पे क्लियर करने वाला हूँ। सबसे पहले बता दूं, यहाँ पे बताया जा रहा है कि nothing का OS 2.0 आ गया है nothing phone 1 के लिए, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पे आपको मैं सबसे पहले बता दूं, ये देख सकते हैं, ये है nothing phone 1। यहाँ पे जो है अगर आप जाते हैं सेटिंग्स के अंदर, नीचे जाते हैं सिस्टम के अंदर, सिस्टम अपडेट के अंदर, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चेक फॉर अपडेट करने के बाद भी कोई अपडेट यहाँ पे अपीयर नहीं हो रहा है। इसका मतलब ये है कि अभी तक ऑफिशियली कुछ भी नहीं आया हुआ है। तो ये बात यहाँ पे ध्यान में रखना है, कितना भी आप ट्वीट पढ़ लें, कितना भी वीडियोस वगैरह देख लें, जहां पे आपको बताया जाए कि भाई nothing ओएस आ गया है, nothing os 2.0 आ गया है nothing phone 1 के लिए, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। हालांकि अगर आप फिर भी पूछते हैं कि भाई तो फिर उन्होंने इंस्टॉल कैसे किया या फिर वो जो है कैसे यूज कर रहे हैं nothing os 2.0, तो इसका भी जवाब है। तो यहाँ पे टेलीग्राम के ऊपर जो है nothing का एक अपडेट वाला कम्युनिटी ग्रुप है, जिसके अंदर जो है सारे लेटेस्ट अपडेट का जो चेंज लॉग है और जो अपडेट में क्या-क्या चीजें दी गई हैं, क्यों आपको ये अपडेट करना चाहिए, वो सारी चीजें लिखी जाती हैं। तो यहाँ पे जो है आज ही सुबह 8 बजे इन्होंने जो है एक चीज डाला हुआ है जहां पे लिखा है nothing OS 2.0 is here, jump ahead and experience it now. लेकिन आपको नहीं करना है इंस्टॉल, क्योंकि यहाँ पे नीचे देख सकते हैं एक बहुत ही बड़ा नोट लिखा हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं we are not liable for any damages that may occur while you are flashing the build. इसका मतलब ये है कि ये कोई ऑफिशियल बिल्ड नहीं है, ये कोई पब्लिक रिलीज बिल्ड नहीं है, इसके अंदर जो है बग्स होंगे। तो यहाँ पे अगर आप इसे इंस्टॉल करते हैं तो आपको दिक्कत आ सकती है, क्योंकि ये एक बीटा बिल्ड है। उसका अगला पॉइंट ही यहाँ पे लिखा है कि this is a beta test build that has been officially released yet, sourced from here. तो यहाँ पे इस ईयर पे अगर हम क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं यहाँ पे जो है रेडिट खुल जाता है और रेडिट पे यहाँ पे जो है ना एक फाइल आपको देखने को मिलेगा जहां पे जो है लिखा गया है कि phone one nothing OS 2.0 update zip leak. इसका मतलब यह है कि किसी ने ना ये जो फाइल है nothing OS 2.0 का, इसको लीक कर दिया है। यहाँ पे ये ऑफिशियल नहीं है, ये एक लीक्ड जो है सॉफ्टवेयर है जो कि किसी nothing के साइड से या फिर पता नहीं किसी ने डेवलपर के साइड से जो है लीक कर दिया है, जो कि आपको बिल्कुल भी इंस्टॉल नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पे जो है सबसे पहले दिखा दूं कि इंस्टॉलेशन गाइड में क्या-क्या लिखा गया है। इंस्टॉलेशन गाइड में तो आपको पता ही है कि कैसे आपको इसे इंस्टॉल करना है। वही यार यहाँ पे जो है डायल पैड पे जाके आपको जो है ये वाला नंबर डायल करना है और उसके बाद मैनुअली आप इंस्टॉल कर सकते हैं। हालांकि आपको सेटिंग्स के अंदर जा करके जैसे आप ओटीए अपडेट इंस्टॉल करते हैं वैसे अभी तक देखने को नहीं मिलेगा, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया ये एक ऑफिशियल अपडेट नहीं है।
लास्ट में यहाँ पे आप देख सकते हैं इस नोट में भी लिखा गया है कि यहाँ पे if you are rooted and getting error then try after getting back to stock 1.5.6। ये तो उनके लिए जो यहाँ पे रूट वगैरह यूज करते हैं। दूसरा यहाँ पे चीज है we are not liable for any damages, ये तो यहाँ पे मैंने आपको पहले बता दिया जो कि बाहर लिखा हुआ था। और सेकंड वाला पॉइंट भी मैंने आपको यहाँ पे दिखा दिया, beta build has been officially release yet. तो यहाँ पे तीसरा पॉइंट जो है ना ये सबसे इंपॉर्टेंट है, nothing OS 2.0 will be gradually rolling out to all phone one user ahead of final release. इसका मतलब यह है कि अभी तक कोई भी फाइनल ऑफिशियल रिलीज नहीं आया है। तो ये एक लीक अपडेट है, एक लीक्ड जिप फाइल है जो आपको बिल्कुल भी इंस्टॉल नहीं करना है। तो उम्मीद करता हूं कि अब तक आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा कि आपको इंस्टॉल करना है या नहीं करना है। सिंपली आपको जो है ये वाला अपडेट कुछ इस तरीके से जो लिंक है उसमें से जा करके डाउनलोड करके इंस्टॉल नहीं करना है। रुक जाओ, कुछ दिनों की ही बात है, पाँच दस दिनों की बात है, जब आपको जो है ऑफिशियली अपडेट मिल जाएगा अपने nothing phone 1 के अंदर ही। कोई भी लिंक पे क्लिक नहीं करना पड़ेगा आपको, सिंपली सिस्टम के अंदर आकर के, सिस्टम अपडेट के अंदर आकर के ही आपको यहाँ पे अपडेट देखने को मिल जाएगा। तब तक के लिए यार थोड़ा सा वेट कर लीजिए, क्योंकि अगर आप यहाँ पे उस लिंक से अपडेट करते हैं तो अगर आपका फ़ोन में कुछ भी हो जाता है, अगर आपका फ़ोन ब्रिक हो जाता है, अगर आपका फ़ोन इंस्टॉलेशन के वक्त रुक जाता है, अगर आपके फ़ोन में कुछ भी दिक्कत आती है तो nothing उसके लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेगा। और साथ ही साथ यहाँ पे यही था वीडियो nothing phone 1 के लिए। डेफिनेटली आपको मैं रेकमेंड नहीं करूंगा इसे इंस्टॉल करना, वेट कर लीजिए ऑफिशियल अपडेट के लिए। जब भी यहाँ पे nothing जो है पूरी तरीके से अनाउंस कर देगा इंस्टाग्राम पर, ट्विटर पर और यूट्यूब पे भी यहाँ पे जो है nothing अपना जो है एक वीडियो डाल देता है जहाँ पे बता देते हैं कि nothing phone 1 के लिए nothing OS 2.0 का अपडेट आ गया है और आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स में भी दिख जाएगी वो चीज़। तो डेफिनेटली यहाँ पे आपको जो है ये वाला अपडेट नहीं करना है। बाकी इस वीडियो का मकसद यही था कि आप लोगों को बताना कि बाकी सारे जो वीडियोस आपको दिख रहे हैं ना यूट्यूब पे, वो उनकी सच्चाई क्या है और क्या आपको वो वाला अपडेट करना चाहिए और क्या यहाँ पे वो लोग रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगे अगर आपके फ़ोन में कुछ खराबी आती है तो। बाकी और इतना था इस वीडियो में। आपका वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।